तो नमस्कार दोस्तों, मैं एडवोकेट उत्कर्ष शर्मा आप सभी का फिर बहुत बहुत स्वागत करता हूं हमारे चैनल में, हमारी इस VIDEO में। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं HRA के बारे में, HOUSERENTALLOWANCE के बारे में, जिसका लोग एज अ डिडक्शन यूज़ करते हैं जब वो आईटीआर फाइल करते हैं, अपनी इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करते हैं। पर आज के समय में क्या हो रहा है कि एक बंदा जो है जरा से कमीशन के लिए अपना PAN CARD दूसरे बंदे को दे देता है ताकि वो डिडक्शन उसके ऊपर प्राप्त कर ले HRA की। तो इस तरीके का जो है ना बहुत ज़्यादा चल रहा है और इसी को लेके मेरे पास रिसेंटली एक केस उठ के आया है, एक नोटिस आया है एक बंदे का, जो कि अभी अब हम उसका, हमारी टीम उसका केस देख रही है, केस हैंडल कर रही है। तो दोस्तों इस तरीके की इन्फॉर्मेशन हम आपको अपनी इस VIDEO के माध्यम से देने वाले हैं। HRA से रिलेटेड आज आपको हम अपने VIDEO के माध्यम से इंफॉर्मेशन देने वाले हैं। तो दोस्तों अगर अभी तक आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको एक इन्फॉर्मेटिव इन्फॉर्मेशन, एक अच्छी इन्फॉर्मेशन आपको इस चैनल के माध्यम से प्राप्त होती रहे। तो आइए चलते हैं VIDEO की तरफ। तो दोस्तों आजकल क्या हो रहा है, बहुत सारे लोग इस तरीके के हैं, जरा सा कमीशन प्राप्त करने के लिए अपना PAN CARD उस बंदे को दे देते हैं जिसको HRA की डिडक्शन चाहिए हो, चाहिए होती है, ठीक है ना। तो वो दे देते हैं अपना PAN CARD उस तरीके को। तो उसी से रिलेटेड मेरे पास एक केस जो है ना वो उठ के आया है। उसके अंदर क्या हुआ, हमारे एक जो बंदे हैं जिनका मेरे पास फ़ोन आ रहा है लगातार दो तीन दिन से, तो उन्होंने क्या किया था, उन्होंने ऐसा किया कि अपना PAN CARD जो है ना दूसरे को HRA की डिडक्शन दिलवाने के लिए और थोड़ा सा कमीशन प्राप्त करने के लिए बांट दिया उन्होंने, क्या नाम है, तीस से चालीस लोगों को बांट दिया, है ना। अब उन्होंने जिसको PAN CARD दिया उसने तो PAN CARD दिखा दिया, HRA की डिडक्शन ले ली, पर जिसने अपना PAN CARD दिया था, है ना, जिसने अपना PAN CARD दिया था, अब उसके पास भी रेंटल इनकम के रूप में एक इनकम जनरेट हो गई है, जो कि इनकम टैक्स के डिपार्टमेंट के पास वो सारी इन्फॉर्मेशन पहुंच गई है कि जी आपके पास तो एक रेंटल इनकम जो है बहुत काफ़ी अच्छी आ रही है, है ना, दस लाख ऐसी पहुंच गई है, पचास लाख साठ लाख के आसपास ही आपकी इनकम जो है पहुंच गई है रेंट्स के द्वारा, है ना। तो दोस्तों अब इस तरीके का उसके पास नोटिस आया है। अब देखो क्या होता है, स्क्रूटनी भी आएगी और अब जीएसटी का लफड़ा अलग पड़ेगा, जीएसटी की अलग केस चलेगा। अब देखते हैं क्या होता है, उसका कॉल तो आ ही रहा है वैसे भी हमारे पास, है ना। तो दोस्तों मैं आपको बता देता हूं कि जब भी आप इस तरीके का जब काम करते हैं तो आपको एक तो ये देख लेना चाहिए है कि जो इसका आप PAN CARD ले रहे हैं वो असल ऑनर है या नहीं, प्रॉपर्टी का असली ऑनर है या नहीं, है ना। अब सेकंड बात ये कि जब भी आप पेमेंट करते हैं HRA की तो उसको एज अ कैश या अकाउंट के ज़रिए ज़रूर करनी है, मतलब कि पेमेंट जो है वो असल में करनी ही होती है। ये नहीं कि बहुत से लोग इस तरीके के हैं कि पेमेंट करते नहीं है, बस पेमेंट को ऐसी हवा में दिखा देते हैं, पर एक्चुअल प्लेन पेमेंट करना जो है ना वो ज़्यादा ज़रूरी है। अब अगर आप बैंक के ज़रिए कर देते हैं, बैंक अकाउंट के ज़रिए, वो तो वैसे ही बेटर होता है।
तीसरी बात ये कि हमारा जो जब हम HRA की डिडक्शन लेते हैं तो फिर हमें जो रेंट एग्रीमेंट है, अपना रेंट एग्रीमेंट को ज़रूर बनवा लेना चाहिए ताकि हमारे पास एज अ प्रूफ हमारे पास रेंट एग्रीमेंट के रूप में कुछ रखा रहे, ताकि डिपार्टमेंट से अगर नोटिस आए तो हम ये सब चीज़ दिखा दें। अब उस बंदे के पास तो ऐसी कुछ चीज़ ही नहीं थी तो उसके पास तो नोटिस तो आना ही था दोस्तों। अब उसका लगा पड़ा है केस, अब लगे पड़े हैं हम भी उसका केस सुलझाने में। पर इस तरीके की चीज़ें जो हैं वो आप हमेशा याद रखिएगा इन तीनों चीज़ को। एक तो प्रॉपर्टी का ऑनर वो जो है असली का होना चाहिए और उसके साथ आपको एक्चुअल पेमेंट जो है ना वो करनी बहुत ज़रूरी होती है, क्योंकि ताकि डिपार्टमेंट के पास उस पेमेंट का ब्यौरा भी पहुंच जाए, ताकि अगर आप अकाउंट के ज़रिए करते हैं तो अकाउंट के ज़रिए तो डिपार्टमेंट को पता लग ही जाता है कि इसने HRA की जो वो है डिडक्शन जो है वो प्राप्त करने के लिए अमाउंट भेजी है अपने जो जिसके वहाँ पे वो रह रहा है रेंटल वाले को, ठीक है ना। और अपना रेंट एग्रीमेंट बनाना मत भूलिएगा, रेंट एग्रीमेंट ज़रूर बनवा के रखिएगा। तो दोस्तों इस तरीके का फ्रॉड आप मत कीजिएगा, इस तरीके के चक्कर में आप कभी ना पड़ें, हम दुआ करते हैं। तो दोस्तों अगर आपको हमारी VIDEO अच्छी लगे, हमारी इन्फॉर्मेशन अच्छी लगे तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि हम आपके लिए और मेहनत करते रहें और एक अच्छी VIDEO आपके सामने लाते रहें। Thank you.